हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, इस चैनल पर ये जो एक्सेल साइज फुल बाजू जेंट्स जैकेट को मैंने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाना शुरू किया हुआ है। आज इसका ये पार्ट नंबर तीन है। आज की इस वीडियो में मैं आपको इसके लेफ़्ट और राइट दोनों पार्ट में साइड Pocket बनाना बताऊंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसका लेफ़्ट पार्ट है और ये इसका राइट साइड का पार्ट है। लेफ़्ट साइड के पार्ट में इसमें मैंने बटन होल बनाए हैं। तो यहाँ तक मेरे ये तीन बटन होल बन गए हैं। तीसरे बटन होल पर मैंने ये बड़ी सी बिंदी चिपकाई है ताकि नेक्स्ट वाला जो हमारा बटन होल बने, एक तो उसका हमें कितना गैप रखना है ये आइडिया रहे और दूसरा उसको हम बनाना ना भूलें। तो ये यहाँ पर चिपकी होती तो हमें ध्यान आ जाता है कि हमारा नेक्स्ट बटन होल बनेगा। अब अपने हिसाब से किसी भी तरह से कर सकती हैं। अब इसमें किसी भी पार्ट में हम पहले Pocket बनाना शुरू कर सकते हैं क्योंकि दोनों की लेंथ मैंने बिल्कुल सेम बना ली है। इसकी मैंने जो लेंथ बनाई है वो देखिए, यहाँ बॉर्डर से लेकर और यहाँ तक सवा नौ इंच बनी है। आप कम से कम नौ इंच या सवा नौ इंच बना लीजिए और अगर आपको Pocket की लेंथ छोटी चाहिए है तो आप कम भी रख सकते हो। मैंने इसकी लेंथ इतनी रखी है कि एक बड़ा सा फ़ोन उसमें आराम से आ जाए, वो गिरे ना, पर्स वगैरह डालना हो वो भी ना निकले। तो नौ सवा नौ इंच की लेंथ होने के बाद अब इसमें हम Pocket में जो हाथ डालने की जगह होती है वो बनाना शुरू करेंगे। तो हम सबसे पहले अपना लेफ़्ट साइड का पार्ट लेते हैं। दोनों में अंतर इतना आएगा कि इसमें हमारी बुनाई यहाँ से शुरू होती है और ये बटन पट्टी वाला बॉर्डर लास्ट में आता है। राइट साइड के पार्ट में पहले बॉर्डर बटन पट्टी आती है और फिर बाद में हमारा ये वाला पार्ट आता है। बस अंतर इतना आएगा, बाकी तरीका बिल्कुल सेम है। तो ये देखिएगा, यहाँ पर हम 10 फंदे पर पहले सेम ये वाला बॉर्डर बनाएंगे और अपनी Pocket की घटाई शुरू करेंगे। तो यहाँ से अब देखिए कैसे करना है। पहला फंदा एज स्टिच हो गया, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ और ये दस। दस फंदे पर जो ये बॉर्डर बनेगा ये हमने यहाँ पर उल्टे बुन लिए हैं क्योंकि इसमें सीधी साइड से फंदे उल्टे बुने जाते हैं और उल्टी तरफ से हमारा डिजाइन आएगा। अब दस फंदे उल्टे बुनने के बाद अब हम धागे को पीछे करेंगे, एक फंदे को हम ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से यहाँ तीन फंदों का हम एक फंदा बनाएंगे।
ये देखिए, यहाँ हमने तीन का एक फंदा बना दिया, तो यहाँ से हमारी घटाई शुरू हो गई है। आगे फिर जो फंदे हमारे सीधे हैं उनको सीधा बनाएंगे और फिर आगे जो डिजाइन वाले हमारे फंदे हैं बाईस, उनको हम उल्टा बुनेंगे। अगर आप अपनी जैकेट में कोई डिज़ाइन डाल रही हैं तो डिज़ाइन के हिसाब से आप अपने फंदों को बनाइए। मैं इसे बिल्कुल प्लेन बना रही हूँ ताकि इसकी लुक बहुत सुंदर आएगी, क्योंकि तीन तार वाली ऊन से जब हम प्लेन बुनाई करते हैं वो भी बहुत सुंदर लगती है। तो इसको अब मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। उल्टी साइड से फिर हम अपने यहाँ जो डिज़ाइन मैंने आपको बनाना बताया इस डिज़ाइन को बनाएंगे और यहाँ पर ये दस फंदे रहने तक बाकी के फंदों को फिर हम उल्टा उल्टा बुन लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख लीजिए, ये हमारे जो पट्टी वाले फंदे हमने डिजाइन के हिसाब से बना लिए, इन फंदों को हमने उल्टा बुना और लास्ट में ये जो हमने दस फंदे रखे हैं यहाँ पर उल्टे वाले, ये हमारे यहाँ पर बच गए हैं। यहाँ से हमने घटाई कर दी है। अब इन दस फंदों पर हमें डिजाइन बनाना है। देखिए दस में से एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, अब तीन फंदों का यहाँ एक फंदा बना देंगे। फिर हम धागा पीछे करेंगे और एक फंदे के तीन बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदों का एक फंदा हम बना देंगे। फिर धागा पीछे करेंगे और एक से तीन बनाएंगे। एक बार फंदे को सीधा बुना, धागा अपनी तरफ करके एक बार उल्टा बुना, फिर धागा पीछे करके एक बार सीधा बुना और धागा अपनी तरफ करके लास्ट का हमारा एज स्टिच है इसको हम उल्टा बुन लेंगे। तो ये दस फंदों पर हमारा डिजाइन यहाँ एडजस्ट हो गया है। अब आज ये सीधी साइड पर पहले इन दस फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस। अब देखिए धागे को हम पीछे ले जाएंगे और इस फंदे को हम ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से अब हम दो का एक करेंगे। सिर्फ स्टार्टिंग में ही हमें एक बार तीन का एक करना है ताकि यहाँ से घटाई की शेप आ जाए। उसके बाद हम दो का एक, दो का एक करके ही यहाँ से इसमें घटाई करेंगे और आगे जो हमारे फंदे सीधे इनको सीधा बुन लेंगे। जो आगे डिजाइन वाले हैं बाईस फंदे वो हमारे उल्टे बुने जाएंगे। उल्टी साइड से फिर हमारे यहाँ पर डिजाइन बनेगा, ये वाले फंदे उल्टे बुने जाएंगे। लास्ट के दस फंदे रहने तक मैं यहाँ तक बना लेती हूँ। एक बार फिर यहाँ डिजाइन बना के दिखा देती हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, उल्टी साइड से मैंने यहाँ डिजाइन के फंदे बुन लिए, इन फंदों को उल्टा बनाया, ये लास्ट वाले दस बच गए। एक बार यहाँ डिजाइन को समझ लीजिए, ये एक फंदा हमारा उल्टा है। अब पहली बार हमने जब बुने थे तो यहाँ तीन के एक किया था, तो अब इस एक के तीन हो जाएंगे। धागा पीछे करके एक बार सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ एक उल्टा, धागा पीछे एक बार सीधा, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ हम तीन फंदों का एक बना देंगे, धागा पीछे एक से तीन, एक बार फंदे को सीधा, एक बार उल्टा, धागा पीछे करके एक बार सीधा, फिर हम धागा अपनी तरफ ले आएंगे और तीन का एक फंदा बना देंगे। ये लास्ट का फंदा हमारा उल्टा आएगा। तो ये डिज़ाइन हमारा यहाँ पर एडजस्ट हो चुका है और घटाई हमारी यहाँ से अब रेगुलर चलेगी जब तक हमारी यहाँ से ये शेप इतनी नहीं बन जाती है जितना कि हमें पॉकेट में हाथ डालने के लिए जगह चाहिए है, तब तक हम इसमें फंदे घटाएंगे। तो देखिए ये दस फंदे आप उल्टे बनाइए, एक बार फिर इसे घटा कर दिखा रही हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस फंदे उल्टे बना के धागा पीछे कीजिए। इस फंदे को पलट के आप सीधा कीजिए और बैक साइड से दो का एक कर दीजिए। तो यहाँ से आपकी पॉकेट की शेप आनी शुरू हो जाएगी और यहाँ वाला डिज़ाइन हमारा एडजस्ट हो चुका है। तो अब ऐसे ही यहाँ से घटाई करते हुए मैं इसकी कुछ लेंथ बना लेती हूँ, फिर आपको आगे दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से घटाई करते हुए मैंने इसकी इतनी लेंथ बना ली है कि यहाँ पॉकेट में हाथ आराम से आ जाए। अगर यहाँ से यहाँ तक इसकी मैं लेंथ आपको नाप कर बताऊँ तो ये हमारी छः इंच है। ये देखिएगा इस तरह से तिरछे में जहाँ से हमने डिज़ाइन बनाना शुरू किया ये लगभग छः इंच है। और अगर मैं आपको फंदे की घटाई बताऊं तो देखिए यहाँ हमारे टोटल जो फंदे हैं वो हैं सेवेंटी। सेवेंटी यानी सत्तर, सत्तर में से बाईस फंदे पर हमारा ये डिजाइन चल रहा है और इधर है हमारे फोर्टी एट यानी अड़तालीस फंदे। अड़तालीस फंदों में से जब हमने यहाँ दस फंदों का ये डिजाइन शुरू करके और घटाई शुरू की है तो यहाँ पर अब हमारे पास पंद्रह फंदे तो ये हैं और दस फंदे ये वाली पट्टी के, तो टोटल यहाँ पर हमारे पच्चीस फंदे हैं। यानी यहाँ से हमने घटाई शुरू की है और यहाँ तक हमारे तेईस फंदे इसमें कम हो गए हैं। तो दोनों तरह से आप देख लीजिएगा, अगर आपको लेंथ नाप के देखनी है तो लगभग छः इंच होगी और अगर आपको फंदे का हिसाब रखना है तो सेवेंटी फंदे में से बाईस फंदे ये इधर पट्टी के हैं, ये हमारे अलग हैं। फिर ये जो पार्ट है ये हैं अड़तालीस फंदे, अड़तालीस में से यहाँ पर हमारे पास ट्वेंटी फाइव फंदे हैं, पंद्रह फंदे ये, दस फंदे ये, यानी तेईस फंदे आप यहाँ से इस तरह से घटा दीजिए।
तो ये एक साइड की घटाई कंप्लीट हो चुकी है। तो अब इसमें नीचे से हमारी जो Pocket बनेगी इसके दो तरीके होंगे। देखिए, एक तरीका तो ये होगा कि हम यहाँ से इसमें फंदे गले वाली सिलाई से उठा लें, ये जो बॉर्डर है इस बॉर्डर के यहाँ से एक एक करके फंदे उठा लें। दूसरा तरीका हमारा ये है कि हम अलग से फंदे डालेंगे इस तरह से, और यहाँ से देखिए हमें Pocket जो बनानी है, ये जो बॉर्डर कंप्लीट होता है इस बॉर्डर से लेकर और यहाँ तक की हमें Pocket की लेंथ बनानी है। तो इस तरह से हम बना सकते हैं। तो यहाँ पर Pocket के लिए लिए हैं मैंने 42 यानी 42 फंदे। जो जैकेट हम बना रहे हैं ये मैंने बनाई है 9 नंबर की सिलाई से, लेकिन Pocket के जो फंदे मैंने डाले हैं ये मैंने 8 नंबर की सिलाई में डाले हैं, क्योंकि ये नीचे की तरफ आएगी, थोड़ा सा लूज भी बनेगा तो ये चलेगा। तो मैंने इसमें डाले हैं 42 यानी 42 फंदे और 8 नंबर की इसमें मैंने नीडल यूज की है Pocket के लिए नीचे वाले पार्ट में। तो 42 फंदे मैंने यहाँ पर सिंगल धागे के डाले हैं, डबल धागा नहीं किया है। फंदे डाल के पहले एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से पहले उल्टी बनाई है, ताकि ये जो किनारी है ये सीलते टाइम अच्छे से अटैच हो जाए। उसके बाद सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी सिलाइयाँ बुनते हुए मैंने देखिए इस तरह से इसका नाप लिया है, क्योंकि हमें जो Pocket बनानी है वो यहाँ से और हमारी यहाँ पर अटैच होगी। इस तरीके से ये Pocket इसमें सिलेगी। तो 42 फंदे डाल के जब आप 8 नंबर की सिलाई में इसको बुनोगे तो नीचे ये जो हमारे 48 फंदे हैं इसकी चौड़ाई इतनी ही आ जाएगी, क्योंकि इसको हमें बिल्कुल ऐसे सीधा करके खींच के सिलना है, नीचे Pocket में झोल नहीं आनी चाहिए। तो आप 42 फंदे डालिए और ऐसे बनाइएगा, 6 फंदे हमें कम रखने हैं। तो इसकी लेंथ हमारी कंप्लीट हो चुकी है। ये बहुत आसान तरीके से बनेगा सीधी उल्टी सिलाइयों से। फिर बाद में यहाँ अटैच करने के बाद देखिए ऐसे सुई से हम ऐसे करके और सील देंगे, और इधर वाला पार्ट जब हम अपनी जैकेट की सिलाई करेंगे तो दोनों पार्ट के साथ इसकी सिलाई हो जाएगी। तो ये हो गया। अब मैं आपको अटैच करके दिखाती हूँ। तो ये देखिएगा, इसमें हमने लिए हैं बयालीस फंदे और यहाँ पर थे हमारे अड़तालीस फंदे, तेईस फंदे इसमें से हमने घटाए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए हमें ऐसे इसको अटैच करना है। तो ये जो Pocket वाला पार्ट है इसमें से हम अपनी वही नौ नंबर की सिलाई ले लेंगे आगे, क्योंकि हमने सिर्फ Pocket ही आठ नंबर से बनानी थी। तो तेईस फंदे हम बुन लेंगे।
तो यही जैसे हम पहले फंदे को उतारते हैं या उल्टा बुनते हैं ऐसे करेंगे। फिर एक फंदा ये ऐसे करके सीधे ही बुनने हैं क्योंकि सीधी उल्टी सिलाइयों से हम बना रहे हैं। तो मैं तेईस फंदे यहाँ पर बना लेती हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने तेईस फंदे बना लिए हैं। और साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है, ये देखिए, ये जो इस पॉकेट का सीधा हिस्सा है, जो जैकेट का उल्टा हिस्सा, इसको आपने ऐसे रखना है। अब देखिए यहाँ से ये सीधा हिस्सा आपका ऊपर आ जाएगा। अब तेईस फंदे हमने बना लिए हैं। अब इसको हम ऐसे पकड़ेंगे और इन्हें हमें अटैच करना है। दो तरीके हैं, या तो पहले आप एक फंदा इधर से एक इधर से इसको सिलाई में कर लीजिए, या फिर आप ऐसे बना लीजिएगा। देखिएगा, ये एक फंदा आप बैक साइड से लीजिएगा और फ्रंट वाली सिलाई के ऊपर ले आइएगा। ठीक है, धागा हमारा पीछे ही है। अब एक ये बैक साइड वाला और एक फ्रंट वाली साइड का, और यहाँ पर जो धागा है इसका, इसको थोड़ा ऐसे टाइट कर लीजिए। फिर इन दो फंदों का आप एक फंदा बना दीजिए। यहाँ पर आपके दो धागे होंगे, एक को बाद में हम कट कर देंगे। थोड़ा सा यहाँ पर इसको क्रॉस करवा दीजिए। फिर एक फंदा हम बैक साइड से लेंगे और फ्रंट वाली सिलाई पर ले आएंगे। आगे से सिलाई डालेंगे और यहाँ दो का एक फंदा बना देंगे। फिर एक फंदा बैक साइड से लाएंगे और फ्रंट वाली सिलाई पर डाल देंगे और आगे से सिलाई डाल के हम दो का एक फंदा बना देंगे। फिर से देख लीजिए, एक फंदा बैक साइड से लेंगे और फ्रंट वाली सिलाई पर ऐसे डाल देंगे और आगे से दो फंदों में, क्योंकि एक बैक साइड का हो गया और एक फ्रंट का, आगे से सिलाई डालेंगे और यहाँ हम दो का एक फंदा बना देंगे। आपने ऐसे करते हुए इन फंदों को यहाँ तक अटैच करना है। तो मैं इनको ऐसे बना देती हूँ। तो ये देखिए, इस तरह से हमने इस Pocket को यहाँ पर अटैच कर दिया है। अब ये जो हमारे छः फंदे बच गए, इनको हम सीधा बुन देंगे और आगे जो पट्टी के फंदे हैं इनको हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। फिर उल्टी साइड से यहाँ पर हमारा डिजाइन बनेगा और आगे के जो हमारे 48 फंदे हैं इनको हम फिर उल्टा बुन लेंगे यहाँ तक। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई है और जो आपकी Pocket सिली जाएगी यहाँ से थोड़ी सी तिरछी आएगी क्योंकि यहाँ पर छः फंदों का गैप है। बाकी जहाँ तक आपका हो फिर नीचे ऐसे खींच के, और ये जो पट्टी है बिल्कुल इसके साथ में सिलाई कीजिए, फिर ऐसे सीधा कीजिए, बिल्कुल सीधा करना है इसको क्योंकि झोल पड़ गया तो Pocket नीचे से अच्छी नहीं लगती है।
और फिर यहाँ से आपके बारीक बारीक टाके ये जो बॉर्डर है किनारी से हो जाएगी। और ये आपकी सिलाई जब आपकी जैकेट की सिलाई होगी तो साइड से ऐसे दोनों पार्ट की मिला के और यहाँ तक आपकी ये सिलाई होगी। तो इतना जो पार्ट बनेगा ये हमारा देखिए Pocket में हाथ डालने के लिए काफ़ी है। तो एक साइड का इसका जो है Pocket वाला पार्ट कंप्लीट हो गया, एक साइड की Pocket हमारी बन चुकी है। अब हमें दूसरी साइड की बनानी है। तरीका बिल्कुल सेम है, सिर्फ अंतर इतना आएगा कि इसमें हमारा यहाँ से पार्ट बुनना शुरू होता है और इसमें पट्टी वाली साइड से बुनना शुरू होता है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ हमें दस फंदे की सेम ऐसी पट्टी बनानी है और पट्टी के इधर से घटाई शुरू करनी है। इसमें पहले पट्टी बनी और फिर घटाई शुरू हुई है। तो ये बाईस फंदे मैं उल्टे बुन लेती हूँ। तो ये देखिए, ये जो हमारे डिजाइन वाले बाईस फंदे हैं इनको मैंने यहाँ सीधी साइड से उल्टा बुन लिया है। अब हम धागे को पीछे करेंगे और मार्कर को ऐसे ही लगा देंगे ताकि हमें बार-बार अपने फंदों को काउंट ना करना पड़े। अब इधर हमारे ये 48 यानी 48 फंदे हैं। 48 में से 10 फंदे की सेम ऐसी पट्टी बनेगी और यहाँ पर तीन का एक होगा, क्योंकि स्टार्टिंग में ही हमने तीन का एक किया, फिर दो का एक, दो का एक घटाया है। तो तेरह फंदे रहने तक बाकी के फंदों को हम सीधा सीधा बुन लेते हैं। तो लास्ट में हमारे तेरह फंदे बचते हैं, तब तक मैं इनको ऐसे बना देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बीच के फंदे मैंने बना लिए हैं सीधे सीधे। और अब हमारे पास यहाँ पर देखिए दो, चार, छः, आठ, दस और तीन, तेरह फंदे बच गए हैं। तो यहाँ हम तीन फंदों को हल्का सा लूज करेंगे, आगे की साइड से इन तीन फंदों में सिलाई डालेंगे और तीन का एक फंदा हम यहाँ पर सीधा बना देंगे। अब हम धागे को अपनी तरफ करेंगे और ये दस फंदे उल्टे बनाएंगे पट्टी के डिजाइन वाले। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस। तो ये हमारे दस फंदे पट्टी के आ गए। अब आज ये देखिए उल्टी साइड पर, यहाँ मैं आपको डिजाइन बनाकर दिखाती हूँ। पहला फंदा एज स्टिच है, उतारिए या उल्टा बनाइए। उसके बाद हम तीन फंदों का एक फंदा बना देंगे। फिर हम धागा पीछे करेंगे और एक फंदे से तीन बनाएंगे। देखिए एक बार फंदे को सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ, एक बार उल्टा बुना, धागा पीछे, एक बार सीधा बना दिया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदों का हम एक फंदा बना देंगे। फिर एक के तीन बनाएंगे, धागा पीछे, एक बार फंदे को सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ करके एक बार उल्टा बनाया, धागा पीछे करके एक बार सीधा बनाया और फंदे को उतार दिया। अब धागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा।
तो ये हमारा यहाँ पर दस फंदे पर डिज़ाइन बन गया है। अब आगे के जो हमारे फंदे उल्टे हैं इनको हम उल्टा बुनेंगे और ये जो पट्टी वाले फंदे हैं जो हम डिज़ाइन बना रहे हैं, इन बाईस फंदों पर अपना डिज़ाइन बनाएँगे। तो ऐसे करते हुए आप इस सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए, उल्टी साइड से मेरी सिलाई कंप्लीट हो गई है, आप भी ऐसे ही बना लीजिए। अब आ जाइए इसकी सीधी साइड पर। ये बाईस फंदे जो हमारे डिज़ाइन के हैं, इनको आप उल्टा बनाइए। इसके बाद देखिए दस फंदे यहाँ डिजाइन के और दो का हमें एक करना है तो बारह फंदे रहने तक बाकी के जो बीच के फंदे हैं उनको आप अगर डिजाइन बना रहे हो तो डिजाइन के हिसाब से बनाइए और अगर सीधी उल्टी सिलाइयों में बना रहे हो तो सीधा उल्टा बुन लीजिए। तो यहाँ पर बारह फंदे रहने तक मैं इसको यहाँ तक बुन लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक मैंने फंदों को बना लिया है और यहाँ पर हमारे ये बारह फंदे बच गए हैं, दस डिजाइन के और दो का एक करना है। तो आगे की साइड से हम दो फंदों में सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे। हमें यहाँ पर हर बार सीधी सिलाई पर इन दस फंदे से पहले आगे से सिलाई डालकर दो का एक करना है और तब तक करते जाना है जब तक इसमें बाईस फंदे ये वाले इधर के छोड़ के, ये जो सीधे सीधे हैं पंद्रह फंदे यहाँ पर ये और दस ये, टोटल पच्चीस फंदे हमारे बचेंगे जैसे इसमें बचे हैं, पंद्रह ये और दस ये बचे थे। तब तक हम घटाते जाएँगे, टोटल हमारे तेईस फंदे कम होंगे। अब आगे के जो दस फंदे हैं इनको हम उल्टा बुनेंगे। देखिए एक, दो और ये देखिए तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस। एक बार फिर से मैं आपको उल्टी साइड से ये डिज़ाइन बना के दिखाती हूँ। आगे आपको सेम रिपीट करते जाना है। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। अब देखिए स्टार्टिंग जब की तो यहाँ तीन का एक किया था, अब हम एक के तीन बनाएँगे। तो धागा पीछे करेंगे, एक बार फंदे को सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करके एक बार उल्टा, फिर धागा पीछे और एक बार सीधा, तीन हो गए। अब धागा अपनी तरफ कर लेंगे और तीन का यहाँ एक फंदा बना देंगे, फिर धागा पीछे और एक से तीन बनाएँगे। एक बार सीधा बुना, धागा अपनी तरफ, एक बार उल्टा, फिर धागा पीछे और एक बार सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ तीन फंदों का हम एक फंदा बना देंगे और ये वाला फंदा उल्टा। तो ये हो गए दस फंदे पर डिजाइन। आगे ये जो उल्टे फंदे इनको उल्टा बनाइए, फिर ये बाईस फंदे पर जो डिजाइन है इनको डिजाइन के अनुसार बनाइए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारी यहाँ से ये पट्टी स्टार्ट हो गई है, घटाई शुरू हो गई है। अब आप इसमें लगातार ऐसे ही करते जाइएगा। ये तो हमारे जैसे बन रहे ऐसे बनाते जाइए, बीच वाले फंदे सीधे हैं, लेकिन यहाँ पर इन दस फंदे से पहले हर बार सीधी सिलाई पर आगे से सिलाई डालकर दो का एक कीजिए।
पंद्रह ये और दस ये, पच्चीस फंदे यहाँ पर हमारे बच जाएँगे इन फंदों को छोड़ के। तब तक मैं इसको ऐसे ही बुन लेती हूँ। जब हमारा ये वाला पार्ट सेम इसके जितना बन जाएगा तब मैं आपको इसमें भी नीचे से Pocket अटैच करना बताऊँगी। इसके लिए भी आप सेम आठ नंबर की सिलाई में फोर्टी टू फंदे डालकर और यहाँ से लेकर और फिर ये जो इतनी लेंथ बनती है, इतनी लेंथ का एक प्लेन पार्ट बुन लीजिए। तो मैं इसे कंप्लीट करके और फिर आपको इसकी नीचे की Pocket इसमें अटैच करना बताती हूँ। तो आप सेम तरीके से इसको आगे आगे रिपीट करते जाइए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दूसरी साइड के पार्ट में हमने Pocket की घटाई कंप्लीट कर ली है। अब हमारे पास यहाँ पर ये जो मार्कर लगाया हुआ है, इससे इधर 25 यानी 25 फंदे हैं। 10 फंदे ये जो Pocket के लिए बॉर्डर है इसके और 15 फंदे ये वाले, 22 फंदे इधर हमारे डिजाइन के हैं। टोटल फंदे इस पार्ट में हमारे थे सत्तर, सत्तर में से 22 फंदे में ये डिजाइन है और 48 फंदे हमारे इधर थे। 48 में से अब 25 फंदे ये बचे हुए हैं, तो 23 फंदे घटाई में आ गए हैं। अब हमें देखिए क्या करना है, जैसे इस पार्ट में हमने नीचे से Pocket का पार्ट बना के अटैच किया है, सेम हम इसमें करेंगे। तो इस साइड का पार्ट भी मैंने ये इस तरह से बना लिया है। यहाँ पर फंदे डाले हैं 42 यानी 42 फंदे और आठ नंबर से मैंने इसको बुना है और बाकी का जो हम ये जैकेट बना रहे हैं ये मैंने नौ नंबर से बनाया है। सिर्फ ये जो नीचे से Pocket है ये आठ नंबर से बनाई है। तो 42 फंदे डाल के सीधी उल्टी सिलाइयों से ऐसे नाप के आपने बना लेना है। देखिए जैसे ये बॉर्डर है, हम ऐसे यहाँ से सिलाई करेंगे और यहाँ तक का पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया है। अब इसे कैसे अटैच करना है ये देखिएगा। ये Pocket का सीधा हिस्सा और ये जो हमारा पार्ट है इसका ये उल्टा हिस्सा। तो उल्टे से सीधे को हम ऐसे लगाएंगे तो ये सीधा हमारा यहाँ पर आ जाएगा। अब आप ध्यान दीजिएगा, देखिए तेईस फंदे हमारे इसमें कम हुए हैं और इधर से ये पच्चीस फंदे हमारे अब हैं और ये हैं हमारे फोर्टी टू फंदे। तो अब हमें इसमें जो अटैच करना है वो जो घटाई वाले तेईस फंदे वो हमारे इधर आ जाएंगे और बाकी के फंदों में इसको अटैच करना है। तो इस पार्ट में से हम बाईस फंदे तो ये वाले बना लेते हैं इस डिजाइन वाले, और फिर छः फंदे सीधे सीधे हम ये वाले बना लेते हैं, फिर हम इसको अटैच करेंगे। तो ये आप ध्यान रखिएगा, बाईस ये और छः ये, ये फंदे आप इसमें बनाइए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरह से ये जो बाईस फंदे हैं यहाँ पर हमारे उल्टे बनाए गए हैं और छः फंदे मैंने ये सीधे बुन लिए, दो चार और ये छः।
अब यहाँ पर ये जो हमारे फंदे बचे हैं, ये देखिएगा, यहाँ पर दस फंदे तो ये वाले पट्टी के हो गए हैं, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस। उन्नीस फंदे हमारे ये हैं। तो अब हम ये वाला पार्ट ऐसे लेंगे, ऐसे पकड़ लेंगे। जब इन उन्नीस फंदों में हमारे ये यहाँ तक उन्नीस अटैच हो जाएँगे, आगे हमारे तेईस फंदे बच जाएँगे। तो ये देखिए आपने कैसे करना है, एक फंदा बैक साइड वाली सिलाई का लीजिए और उसे फ्रंट वाली सिलाई पर डाल दीजिए और बैक साइड से जो धागा है ना इसको थोड़ा टाइट पकड़ लीजिए। फिर आगे की साइड से आप दो फंदों में सिलाई डाल लीजिएगा और यहाँ दो का आप एक फंदा ऐसे करके बना दीजिएगा। ऐसे आपने इनको अटैच करना है। ये धागा लूज हो जाए तो इसको फिर टाइट कर दीजिएगा। फिर एक फंदा बैक साइड की सिलाई का लीजिए, फ्रंट वाली सिलाई पर ले आइए, आगे से सिलाई डालिए और यहाँ पर आप दो फंदे का एक फंदा बना दीजिए। फिर एक फंदा बैक साइड की सिलाई का लीजिए, फ्रंट वाली सिलाई पर लाइए, आगे से सिलाई डालिए और दो का एक कर दीजिए। फिर एक फंदा लीजिए, फ्रंट वाली सिलाई पर लाइए, आगे से सिलाई डालिए और दो का एक कर दीजिए। ऐसे करते हुए इन फंदों को आप बनाइए। फिर आगे जो फंदे आपके बच जाएँगे ट्वेंटी थ्री, उनको आप सीधा सीधा बुनकर सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो इस तरह से हमारी Pocket अटैच हो जाएगी। तो ये देखिए इस तरह से यहाँ तक के फंदे तो इसमें अटैच हो गए हैं और अब ये हैं मेरे ट्वेंटी थ्री फंदे। देखिए गिन के भी दिखा देती हूँ, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस और ये तेईस। अब इन फंदों को आप सीधा सीधा बनाइए। फिर उल्टी साइड से देखिए यहाँ तक की सिलाई तो हमारी उल्टी बुनी जाएगी। उसके बाद ये जो हमारे डिजाइन के फंदे हैं ये डिजाइन के अनुसार हम बुन लेंगे। और ये देखिए जब आप इसको उल्टी साइड से बुनता हुए आओ तो आपको क्या करना है। अब देखिए यहाँ पर ये ऊन हमने छोड़ी है, इसमें लंबा सा धागा छोड़ के और उसको यहीं पर इकट्ठा करके बांध के छोड़ दीजिए, क्योंकि यहाँ से इस Pocket की सिलाई करते हुए यहाँ तक ये हमारा जो ये हिस्सा सिला जाएगा इस साइड से, इतना पार्ट हमारा जो सिला जाए इतना धागा रख लीजिए, क्योंकि यहीं से हम सिलना शुरू करेंगे तो ऐसे ऐसे फिर यहाँ तक आ जाएगा। ये आप रख सकते हो। और अगर आप चाहो कि हम इसको बिल्कुल हटा दें, बाद में सुई में धागा डाल के उसकी सिलाई कर लेंगे तो आप बिल्कुल हटा सकते हो। लेकिन यहाँ पर एक या दो नोट आप ज़रूर लगाइए इन दोनों की, ताकि यहाँ से ये फंदे आपके लूज ना हो। तो ऐसे करके आप इसको यहाँ से अटैच कर सकते हो, जैसे चाहो आपको ठीक लगे। या तो आप लंबा सा धागा छोड़ दीजिए या बिल्कुल हटा दीजिए नोट लगा के। तो अब मैं इसमें थोड़ा लंबा सा धागा छोड़ देती हूँ और सिलाई को कंप्लीट कर देती हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से लेफ़्ट और Right दोनों पार्ट में साइड Pocket हमारी बनके तैयार हो गई है। सिर्फ इसकी सिलाई करना बाकी है। आप बारीक बारीक टाँके लगाते हुए जैसे यहाँ साइड से और ऐसे करके और यहाँ तक अंदर से इसकी सिलाई कर दीजिए। और फिर जैसे ये वाला पार्ट है, इधर से तो सिलाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जब हम बैक साइड के साथ इसको अटैच करेंगे ना तब इसकी सिलाई हो जाएगी। मैन आप पहले ये वाली सिलाई कीजिएगा और ये फिर हम इस पार्ट के साथ अटैच करेंगे तो एक साथ ही ऐसे सिलाई हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, Pocket इसकी बनके तैयार हो गई है। इसकी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसके मुड्ढे की घटाई और इसमें जो हम कॉलर गला बनाएंगे उसकी घटाई करना बताऊंगी। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर न्यू जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाली जो भी वीडियो हैं उनके नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल की सारी वीडियो सबसे पहले देख सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।